नमस्कार, आप देख रहे हैं News18 India, आपके साथ मैं हूं रवि ठाकुर। इस वक्त हम यूपी के Kannauj में मौजूद हैं। वो Kannauj जो अपनी इत्र की खुशबू के लिए पूरी दुनिया भर में मशहूर था, लेकिन इस बार Kannauj देश की सबसे बड़ी GST चोरी के लिए सुर्खियों में बना है, क्योंकि Kannauj के इत्र कारोबारी piyush jain से एक सौ चौरानवे करोड़ GST इंटेलिजेंस ने बरामद किया। इस वक्त हम piyush jain के पैतृक आवास Kannauj में मौजूद हैं। अंदर GST इंटेलिजेंस, रेवेन्यू इंटेलिजेंस, IT team जो है अंदर अभी भी छापेमारी कर रही है। लेकिन आपको बता दें कि अंदर जो चार बक्से सुबह हमने आपको दिखाए थे वो बाहर जा चुके हैं, यानी साथ में नोट गिनने की मशीन जो है वो भी बाहर ले जाई ले जाई जा चुकी है, यानी नोट गिनने की जो प्रक्रिया है वो अब यहां पर खत्म हो गई है। कल जो ऑफिशियल आंकड़ा सामने आया था एक सौ सतहत्तर करोड़ कानपुर के घर से बरामद हुआ था, सत्रह करोड़ Kannauj के इस घर और फैक्ट्री इस घर के ठीक पीछे मौजूद है, वहां से बरामद हुआ था। एक सौ चौरानवे करोड़ कुल बरामद अभी तक किया जा चुका है। आज जो गिनने की प्रक्रिया थी रात भर वो चलती रही। अब ये ऑफिशियल आंकड़ा क्या होगा और क्या रात सामने आएंगे, ये अब भी सवाल बना हुआ है। Kannauj में हम piyush jain के पैतृक आवास पर मौजूद हैं। आपको बता दें कि अंदर अभी भी वहां पर आईटी टीम के अधिकारी, GST इंटेलिजेंस, रेवेन्यू डिपार्टमेंट के अधिकारी भी पहुंचे हैं, क्योंकि तेईस ईंट सोने की यहां से बरामद हुई है। यह जानने की कोशिश भी की जा रही है कि जो और सोना मिला है क्या वो पुश्तैनी है या हाल में ही खरीदा गया है। तेईस किलो सोना यहां से बरामद किया गया है। साथ में आपको बता दें पूरी जगह यहां नोटिस चिपकाए गए हैं। ये देखिए, ये आईटी टीम की तरफ से यहां पर नोटिस चस्पा कर दिए गए हैं। इस घर को पूरी तरह से यहां पर सील कर दिया गया है। हर जगह नोटिस है, सील बंद पूरी तरह से कर दिया है। और आपको बता दें ये तंग गलियां, कोई अंदाजा नहीं लगा सकता कि अरबपति piyush jain इन तंग गलियों, इस देहाती गांव, इस ग्रामीण इलाके में रहता है। लेकिन यहां भी piyush jain ने काफी प्रॉपर्टी बना ली थी। ये कई एकड़ में फैला जो बंगला है ये piyush jain का है, ये piyush jain का घर है। इसके पीछे आगे जो भी आपको घर नजर सफेद सा दिखाई दे रहा है वो piyush jain का घर है। तो यहां पर भी piyush jain ने काफी प्रॉपर्टी यहां पर बना ली थी। इसे अंदाजा आप लगा सकते हैं कि कितनी तेजी से piyush jain सबसे बड़ा धन कुबेर बनता जा रहा था। अभी तक अंदर टीम बैठी हुई है, ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुई है। अभी भी GST इंटेलिजेंस के अधिकारी पहुंचे हुए हैं। कानपुर में प्रक्रिया पूरी तरह से खत्म हो गई है। अब देखना यह है कि कानपुर जो टीम पहुंची थी उसके बाद जो GST इंटेलिजेंस के अधिकारी Kannauj भेजे गए थे वो क्या अनाउंसमेंट करते हैं, क्योंकि लगातार हम आपको लाइव तस्वीरें दिखा रहे हैं ग्राउंड जीरो से, क्योंकि सुबह से ही चार बक्से जो आए थे वो बाहर जा चुके हैं। नोट गिनने की तीन मशीन यहां पर आई हुई थी, वो भी बाहर ले जाई जा चुकी हैं।
ये Kannauj में पैतृक आवास है। चौदह दिन की जुडिशियल कस्टडी के लिए piyush jain को फिलहाल भेज दिया गया है, लेकिन इसको लेकर पॉलिटिकल कनेक्शन क्या है? क्या ये जो काला धन, काली कमाई सामने आई है, इसका कोई पॉलिटिकल कनेक्शन भी है? ये अपने आप में बड़ा सवाल है। क्या इस तमाम काली कमाई के पीछे piyush jain के साथ कोई और भी है? ये बहुत सारे ऐसे सवाल हैं, बहुत से ऐसे राज हैं जो खुलने बाकी हैं। इस खबर पे और ज्यादा जानकारी के लिए मेरे साथ मेरे सहयोगी आनंद भी बने हुए हैं। सीधा रुख करूंगा। आनंद, तस्वीरें हमने अपने दर्शकों को दिखाई, बॉक्स जो अंदर ले जाए गए थे चार, वो बाहर जा चुके हैं, नोट गिनने की मशीन बाहर जा चुकी है। अब अभी क्या अपडेट है आपके पास?
और जी देखिए रवि, अभी भी Kannauj का जो घर है piyush jain का, इसके हम यहाँ पर सामने वाले हिस्से पर खड़े हुए हैं और आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी भी लगातार जो GST इंटेलिजेंस की गाड़ियां आप देख सकते हैं, स्टिकर पे बकायदा यहाँ पे लिखा हुआ है director of revenue intelligence government of India. और मैं आपको यहाँ पर दिखाऊं, देखिए ये आसपास बहुत छोटे-छोटे घर यहाँ पर बने हुए हैं, लेकिन सबसे आलीशान अगर कोई घर नजर आ रहा है तो वो piyush jain का यहाँ पर घर है। और यहीं पर इसी जो ये तंग गली है, यहाँ पर सरकारी गाड़ियां खड़ी हैं, इसी तंग गलियों से अभी जो चार बक्से हैं वो यहाँ पे निकले थे। आ, यहीं पर एसबीआई की एक गाड़ी खड़ी थी और उसने करीबन 19 करोड़ जो कैश है वो घर से रिकवर किया है। लगातार एसबीआई के अधिकारी घंटों की मशक्कत के बाद नोट, उन्होंने नोट की गिनती करी और उसके बाद अब एसबीआई के अधिकारी उस कैश को लेकर चले गए हैं सरकारी खजाने के लिए, जब तक ये पूरा मामला चलेगा। बता दें कि हमारी जो डीआरआई के दिल्ली के बड़े अधिकारी हैं उनसे भी हमारी बात हुई थी सुबह। उनका कहना है कि इस पूरे मामले में गोल्ड स्मगलिंग के एंगल से भी डीआरआई की जो आ, लोकल यूनिट है, यानी कि जो लखनऊ जोन की यूनिट है, वो इस पूरे मामले की जांच कर रही है, क्योंकि जिस तरह से जो गोल्ड बरामद हुआ है वो दुबई का गोल्ड बताया जा रहा है, तो क्या आ, उसकी कस्टम ड्यूटी चुकाई गई थी या नहीं चुकाई गई थी, किन परिस्थितियों में वो गोल्ड जो है वो piyush jain के घर तक पहुंचा है, इस तमाम चीज़ों की तस्दीक जो है वो डीआरआई करेगी। और बता दें कि कस्टम विभाग के अंदर डीआरआई आती है और उसके बाद अगर डीआरआई को लगता है कि ये कस्टम चोरी करके ये गोल्ड भारत लाया गया था, तो इसमें आने वाले वक्त में दिल्ली हेडक्वार्टर में जो डीआरआई की यूनिट है वो एक अलग से सेपरेट मुकदमा दर्ज कर सकती है और वहीं ईडी की जो जांच है वो भी इसमें शुरू हो सकती है, क्योंकि देखिए जो GST का पूरा मामला है वो शेड्यूल्ड ऑफेंस में आता है, तो ईडी भी लगातार कोशिश कर रही है कि अगर डीआरआई या दूसरी एजेंसियां इसमें कोई प्राथमिकी दर्ज करती हैं तो ईडी भी मनी लॉन्ड्रिंग के अंदर एंगल से इस पूरे मामले की जांच करेगी।
जी। जी।
लेकिन छठवां दिन हो गया है इस आलीशान घर में piyush jain के लगातार जो GST के अधिकारी हैं वो यहाँ पर दल बल के साथ मौजूद हैं।
जी
अभी हमने देखा था लोकल पुलिस भी यहाँ पर बुलाई गई थी, जिस तरह से जब कैश यहाँ से निकला था घर से, तो Kannauj का ये घर था।
ठीक है आनंद,
अभी हमने गोदाम की भी तस्वीरें दिखाई थी।
ठीक है आनंद, ठीक है आनंद, आपके पास लौटेंगे अपडेट के लिए, लेकिन अपने दर्शकों को बता दें कि देश की सबसे बड़ी जीएसटी चोरी पर News18 India की ग्राउंड रिपोर्टिंग लगातार जारी है। हम आप तक हर एक तस्वीर पहुंचा रहे हैं। किस तरह से सबसे पहले सुबह से हमने आपको दिखाया कि चार बक्से अंदर गए थे, वो बाहर जा चुके हैं। नोट गिनने की मशीनें जो हैं वो भी बाहर ले जाई जा चुकी हैं, यानी कैश गिनने की जो प्रक्रिया है वो खत्म हो चुकी है। ऑफिशियल अनाउंसमेंट ये होगा कि अब Kannauj के इस घर से कितना कैश बरामद हुआ है। कल का जो आंकड़ा था वो 17 करोड़ था, कुल एक सौ चौरानवे करोड़ तक यह आंकड़ा पहुंच चुका है। तस्वीरें देखिए कि किस तरह से जब इस घर से बाहर वो 17 करोड़ बाहर ले जाए गए, नोटों की मशीन बाहर ले जाएगी। देखिए हमारी एक रिपोर्ट। इस वक्त हम Kannauj में मौजूद हैं, piyush jain के घर के बाहर मौजूद। आप देख सकते हैं बक्से यहां से ले जाए जा रहे हैं, बक्सों को यहां से ले जाया गया। आप देख सकते हैं इनमें कैश भरा हुआ है जो इस घर के अंदर से बरामद किया गया है। अब कैश को बाहर ले जाने की प्रक्रिया जो है वो शुरू हो गई है। एसबीआई की गाड़ी वहां पहुंच गई है। पहला बक्सा यहां से जा चुका है। अब थोड़ी देर बाद ही दूसरा बक्सा, यानी कि कम से कम चार बक्से अंदर ले जाए गए थे। वो चार बक्सों के जरिए अंदर जो 17 करोड़ रुपए कैश, जो कल ऑफिशियल स्टेटमेंट आई थी कि 17 करोड़ कैश Kannauj के piyush jain के इसी घर से बरामद किया गया। 23 किलो सोना, 6 करोड़ का चंदन का तेल यहां से बरामद किया गया है। अब उसकी ढुलाई की प्रक्रिया जो है यहां पर शुरू हो गई। तस्वीर हमने आपको दिखाई किस तरह से यहां पर पुलिस के जवान पहला बक्सा ले गए हैं। अब उसके बाद अब दूसरा और तीसरा चौथा बक्सा ले जाया जाएगा। अंदर आज कितना कैश मिला है इसको लेकर अभी पूरी ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आई है, लेकिन जो कल ऑफिशियल स्टेटमेंट आई थी उसके मुताबिक एक सौ चौरानवे करोड़ अभी तक piyush jain के kanpur और Kannauj के इस घर से बरामद किए जा चुके हैं। 23 किलो सोना बरामद किया गया है, साथ में 6 करोड़ का चंदन का तेल भी बरामद किया गया है। तो देश की सबसे बड़ी जीएसटी चोरी पे News18 India की कवरेज लगातार जारी है। हर एक तस्वीर हम आप तक सबसे पहले पहुंचा रहे हैं। हमने आपको सुबह तस्वीर दिखाई किस तरह से सबसे पहले एसबीआई के अधिकारी इसी रास्ते से इसी गेट के अंदर गए चार बक्से लेकर। हालांकि चार बक्सों को अब बाहर ले जाया जा चुका है। उसके बाद नोट गिनने की जो मशीनें थी वो भी बाहर जा चुकी हैं, यानी कैश गिनने की प्रक्रिया अब लगभग खत्म हो चुकी है। कल जो डीजीजीआई की तरफ से प्रेस रिलीज की गई थी उसके मुताबिक आंकड़ा एक सौ चौरानवे करोड़ था। बाद में यह कहा जा रहा था कि यहां से 19 करोड़ कैश बरामद किया गया है। 23 किलो सोना, 23 ईंटें मिली हैं, एक एक किलो की 23 किलो सोना यहां से बरामद किया गया। साथ में 6 करोड़ का चंदन का तेल। आज क्या क्या खुलासे हुए, हालांकि अभी भी अधिकारी अंदर मौजूद हैं। घर के कोने कोने को पूरी तरह से तलाशा जा रहा है। कोशिश ये की जा रही कि किसी तरह से कोई चूकिया ना रह जाए, क्योंकि kanpur में जब वहां पर तलाश की जा रही थी घर की तो दीवार के अंदर से नोट मिले थे। Kannauj में भी फैक्ट्री है, गोदाम है, कई एकड़ में फैला उनका ये बंगला है।
यहां पर भी सर्च ऑपरेशन लगातार जारी है। हालांकि नोट गिनने की मशीन बाहर जा चुकी है, चार बक्से बाहर जा चुकी हैं। यह अपडेट हम आप तक पहुंचा चुके हैं। सीधा रुख करते हैं मेरे सहयोगी आनंद तिवारी का, जो सुबह से इस खबर पे लगातार आपको हर एक अपडेट दे रहे हैं। आनंद, क्योंकि जैसा आप कह रहे हैं, क्योंकि तमाम हम सुबह से ही देख रहे हैं, रेवेन्यू इंटेलिजेंस के अधिकारी यहां पर पहुंचे, आईटी टीम के अधिकारी थे, GST इंटेलिजेंस के अधिकारी थे, लेकिन जो स्मगलिंग का एंगल सामने आ रहा है यह भी अपने आप में कई तरह के सवाल खड़े कर रहा है कि अभी और राज खुलने बाकी हैं piyush jain के इस रहस्यमय लोक से।
जी देखिए, बिल्कुल रवि, जिस तरह से गाड़ियां देख रहे हैं, सरकारी गाड़ियां हैं, डीआरआई की गाड़ियां हैं, GST की गाड़ियां हैं, जो लगातार छः दिन हो गए हैं लगातार piyush jain का जो Kannauj का घर है वहां पर मौजूद हैं। लगातार एसबीआई के कई अधिकारी यहां पर दर्जनों जो नोट गिनने की मशीन है उसके साथ यहां पर मौजूद थे। और आज जब नोट गिनने की पूरी प्रक्रिया हो गई उसके बाद करीबन 19 करोड़ रुपए जो कैश है वो घर से बरामद हुआ है, जिससे एसबीआई की सरकारी गाड़ी में बाकायदा सुरक्षा घेरे में यहाँ से ले जाया गया है। आप देखिए, मैं आपको थोड़ा इलाका भी दिखाता हूं रवि यहाँ पर और दर्शकों को कि देखिए ये Kannauj का वो पूरा इलाका है, यही एक आलीशान हमें घर यहाँ पर नजर आ रहा। बाकी आप देख सकते हैं एक और बाजू में घर है, लेकिन पूरा खंडहर बना हुआ है। ये यहाँ पर थोड़ी गली थोड़ी बड़ी है, लेकिन आगे जाके ना सकरी सकरी गलियां हैं और आगे जाके काफी यहाँ पर किसान भी लोग रहते हैं यहाँ पर अपने जानवरों के साथ। किसी को भी अंदाजा नहीं था कि इतना कैश इस घर से मिलेगा, लेकिन हमने कई लोगों से बात की, उनका कहना था कि एक आम आदमी की तरह piyush jain उनका परिवार रहता था, स्कूटर से वो चलते थे, आम लोगों से मिलते जुलते थे और एक तरीके से एक सामाजिक लोग थे, लेकिन किसी को यह शक नहीं था कि घर के अंदर से इतना कैश बरामद होगा। लेकिन एक भी हमें शख्स ऐसा नहीं मिला जिसने बोला हो कि उन्हें piyush jain के ऊपर कोई शक है या उन्हें लगा होगा कि, कि पैसा इतना कहाँ से आया। देखिए कुछ लोग हैं, उनसे बात करते हैं। आप कब से रहती हैं यहाँ पर?
हम तो जन के सालन से रह रात पाँच।
तो ये piyush jain को जानती हैं आप? ये परि...
नहीं, हम नहीं जाना ना, कभी नहीं जाना।
कभी नहीं जानते? इतना पैसा मिला इनके घर से, कुछ नहीं पता आपको?
हमको नहीं पता है।
तो देखिए ये ये पूरा इलाका है रवि, हम दिखा रहे हैं किस तरह से। देखिए आगे यहाँ पर थोड़ा सा ग्रामीण इलाका भी नजर आता है और यहाँ पर एक कोठी थी, किसी को अंदाजा नहीं था कि यहाँ से 19 करोड़ रुपए मिलेंगे, यहाँ से चंदन का तेल बरामद होगा, यहाँ से सोने की ईंटें बरामद की जाएंगी।
जी
और यहाँ पर अब तक अगर बोला जाए तो शायद ही उत्तर प्रदेश के इतिहास में इतनी बड़ी रेड किसी भी सेंट्रल एजेंसी नहीं की है कि दिल्ली और Kannauj और लखनऊ मिला के करीबन 190 करोड़ से ज़्यादा कैश अब तक बरामद हुआ है। और ये रेड लगातार जो है वो GST इंटेलिजेंस की चल रही है, जिसमें डीआरआई के अधिकारी भी शामिल हैं और आने वाले वक्त में इसमें इनकम टैक्स और ईडी के जो अधिकारी हैं वो भी इस जांच में अपनी भूमिका लेकर सामने आएंगे कि किस तरह से आगे जो piyush jain है उस पर आगे शिकंजा कसा जाएगा। अभी फिलहाल piyush jain जो है वो न्यायिक हिरासत में है, उनके पिता बताया जा रहा है वो बीमार है, वो दिल्ली के अंदर है और उनका जो एक भाई है वो लगातार डीआरआई के संपर्क में है और GST के संपर्क में बताया जा रहा है।
जी ठीक है आनंद, ठीक है आनंद, आपके पास लौटेंगे दोबारा। हम अपने दर्शकों को बता दें कि तेरह मशीनें कानपुर में लगी थी नोटों को गिनने के लिए, यहां पर तीन मशीनें थी नोट गिनने के लिए लगी थी। 19 करोड़, ऑफिशियल आंकड़ा 17 करोड़ का है, 19 करोड़ ये कहा जा रहा है क्योंकि रात भर गिनती चली रही है, सुबह भी नोटों की गिनती चलती रही है। 19 करोड़ Kannauj के इस घर से बरामद किए गए। जो लोग ये कह रहे थे कि नोटबंदी के बाद काला धन नहीं होगा, जो ये कह रहे थे कि GST आने के बाद टैक्स चोरी बहुत मुश्किल हो जाएगी, इस घटना ने, इस कांड ने उन तमाम लोगों पर, उनके दावों पर सवाल भी यहां पर खड़े कर दिए हैं। अब वो रिपोर्ट देखिए जब Kannauj के इस घर से नोट गिनने की मशीन बाहर ले जाई गई मजदूरों के द्वारा। देखिए हमारी रिपोर्ट। देखिए नोट गिनने की ये मशीन अब piyush jain के घर से बाहर ले जाई जा रही है। इसका मतलब यह है कि कैश की गिनती अब लगभग खत्म हो चुकी है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं पुलिस के अधिकारी इस नोट के मशीनों को यहां से ले जा रहे हैं। इससे पहले चार बक्से थे, वो piyush jain के घर से बाहर। ये देखिए एक और मशीन, ये दूसरी मशीन, ये दूसरी मशीन आप देख सकते हैं, इस मशीन को भी बाहर ले जाया जा रहा है। तो एक के बाद एक कह सकते हैं कि छापेमारी की जो प्रक्रिया Kannauj में piyush jain के घर के अंदर चल रही थी वो अब अपनी समाप्ति की ओर है। कल जो अनाउंसमेंट की गई थी डीजीजीआई की तरफ से, 17 करोड़ कैश, 23 किलो सोना और साथ में 6 करोड़ का चंदन का तेल यहां से बरामद हुआ है। हालांकि गिनती रात तक चलती रही, गिनती आज सुबह भी चलती रही, उसके बाद यह आंकड़ा आगे कितना बढ़ता है यह देखने वाली बात होगी। लेकिन अभी भी अधिकारी अंदर हैं। डीजीजीआई यानी जो GST इंटेलिजेंस है, रेवेन्यू डिपार्टमेंट के अधिकारी अंदर हैं, आईटी डिपार्टमेंट के अधिकारी अंदर हैं, एसबीआई के अधिकारी अंदर हैं। नोटों की गिनती की प्रक्रिया के लिए वो यहां पर पहुंचे थे। चार बक्से यहां से ले जाए जा चुके हैं। इसके बाद नोटों की मशीन गिनने के लिए जो आई थी दो मशीन, वो भी बाहर ले जाई जा चुकी है। देखना यह है कि देश की जो सबसे बड़ी GST चोरी हुई है इसका आखिरी आंकड़ा क्या होता है, क्योंकि अभी भी बहुत सारे राज जो हैं वो खुलने बाकी है। तो piyush jain के इस रहस्यमय लोक से अभी और कितने राज खुलने बाकी हैं, यह सवाल अभी भी बना हुआ है। GST इंटेलिजेंस के अधिकारी ठीक इसी कमरे के अंदर अभी भी जांच कर रहे हैं। रेवेन्यू इंटेलिजेंस के अधिकारी इसी कमरे के अंदर अभी भी जांच कर रहे हैं। आईटी टीम के अधिकारी इसी कमरे के अंदर अभी भी जांच कर रहे हैं, क्योंकि किसी तरह से कोई चीज छूट ना जाए। एक सौ चौरानवे करोड़ अभी तक बरामद किया जा चुका है। 23 किलोग्राम सोना, 6 करोड़ का चंदन का तेल इस देश की सबसे बड़ी GST चोरी में अभी तक बरामद किया जा चुका है। अभी और कितने राज खुलेंगे यह जानना भी अभी बहुत जरूरी और दिलचस्प भी है।
क्योंकि GST जिसके बाद यह कहा जा रहा था कि देश में टैक्स की चोरी नहीं होगी, नोटबंदी जिसके बाद यह कहा जा रहा था कि अब काला धन जमा करना लोग डरेंगे, खौफ में आएंगे, लेकिन ये जो तस्वीरें सामने आई हैं, नोटों की गड्डियां दीवारों में छिपी हुई थी, तेरह से पच्चीस मशीनें, नोट गिनने की मशीन वहां पे लगाई जा रही थी, इसने उन दावों की पोल भी खोल दी है। मेरे सहयोगी आनंद तिवारी की एक रिपोर्ट देखिए जो सुबह से ग्राउंड जीरो से डटे हुए एक एक तस्वीर Kannauj के piyush jain के इस पैतृक आवास से आपको दिखा रहे हैं, उनकी रिपोर्ट देखिए।
इस वक्त हम मोहल्ला चिपट्टी Kannauj के अंदर मौजूद हैं। अब तक हिंदुस्तान की सबसे बड़ी जो रेड है वो अभी भी जारी है GST की, जो उसकी इंटेलिजेंस विंग है। piyush Jain के हम आपको गोदाम की तस्वीरें दिखा रहे हैं जो उसके घर के बिल्कुल ठीक पीछे बना हुआ है। यहां से तमाम तरह के जो केमिकल हैं वो GST इंटेलिजेंस की टीम ने बरामद किए हैं। जो चंदन का जो तेल बताया जा रहा है वो यहां से करोड़ों रुपए का बरामद किया गया। और आप देखिए गाड़ी जो देख रहे हैं, एक दो तीन, ये तीन गाड़ियां जो हैं ये GST के अधिकारियों की गाड़ी है। और आप ये लोग देख रहे हैं ये GST के ड्राइवर हैं जो यहां पर अलग अलग यूनिट के अधिकारियों को लेकर पहुंचे हुए हैं। ये आप आलीशान जो एक तरीके से गोदाम देख रहे हैं, ये piyush Jain की अकूत संपत्ति का हिस्सा था, जहां पर लगातार आज छठवें दिन तक जो GST के अधिकारी हैं वो लगातार यहां पर सर्च ऑपरेशन कर रहे थे। इसके पीछे ही piyush Jain का आलीशान बंगला है, जहां पर लगातार GST के अधिकारी इस पूरे मामले की जांच कर रहे हैं। और अब इस मामले के तार जो हैं वो गोल्ड स्मगलिंग से जुड़ते नजर आ रहे हैं। piyush Jain है, GST का लगातार छापेमारी चल रही है और करीबन 200 करोड़ होने वाले हैं, इतना पैसा मिला इनके पास से कैश। आपको कभी अंदाजा था कि आपके ही पड़ोस में रहने वाला शख्स इतनी अकूत संपत्ति का मालिक होगा?
वो व्यापारी पर्सनली मतलब क्या कहने का मतलब ये मतलब पुश्तैनी इनका व्यापार है, इत्र का पुश्तैनी व्यापार है।
अच्छा, पूछते नहीं है इत्र का।
कोई मतलब कोई ये चोरी नहीं, इन्होंने कोई डकैती नहीं डाली है, वाकई में पुश्तैनी इनका व्यापार है।
हम्म
व्यापार में इन्होंने मतलब GST चोरी की है या वो अलग चीज व्यवस्था है, उसका तो हम लोग नहीं कह सकते, लेकिन व्यापार इनका बहुत पुराना है।
हम्म
तो इस वक्त हम Kannauj में मौजूद हैं, piyush Jain के पैतृक आवास। छठे दिन लगातार अभी भी GST इंटेलिजेंस की छापेमारी लगातार चल रही है। ये देखिए, ये piyush Jain का पैतृक आवास है। आपकी यहाँ की प्रॉपर्टी भी दिखा दें, क्योंकि piyush Jain ने अपने इस गांव में, शहर में बहुत सारे, ये कई एकड़ में फैला हुआ ये बंगला है, ये भी piyush Jain का घर है। आगे आपको जहां तक नजर आ रही है वो व्हाइट वाला घर, वो भी piyush Jain का घर है, ये भी piyush Jain का घर है। तो यहां पर भी बहुत ज्यादा प्रॉपर्टी यहां पर piyush Jain ने बना ली थी। हालांकि लोगों को शक नहीं था कि piyush Jain के पास इतने अरबों रुपए की संपत्ति बरामद होगी। मेरे सहयोगी आनंद तिवारी लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। आनंद, लेकिन बड़ा सवाल यही है, क्योंकि अब यह कहा जा रहा है कि ये जो आ, काली कमाई, काला धन बरामद हुआ है, क्या इसका कोई पॉलिटिकल कनेक्शन भी है? क्योंकि बात करें बीजेपी और एसपी की, दोनों एक दूसरे पे आरोप लगा रहे हैं। आनंद,
जी देखिए रवि, जब से पूरा मामला सामने आया है और जिस तरह से अब उत्तर प्रदेश में चुनाव होने वाले हैं, इसने राजनीतिक रंग भी ले लिया इस पूरे मामले में और आरोप प्रत्यारोप का दौर लगातार जारी है। बीजेपी लगातार पलटवार कर रही है, वहीं समाजवादी पार्टी जो है वो बीजेपी के ऊपर बीजेपी के ऊपर हमलावर है, लेकिन जांच जो है वो लगातार जारी है। कई एजेंसियां जो हैं अब एक साथ इस पूरे मामले की जांच में जुट गई हैं, चाहे GST इंटेलिजेंस की बात की जाए जिसको अहमदाबाद से लीड किया जा रहा है, और जो जानकारी मिल रही है अभी अभी कि देर शाम को एक GST की ऑफिशियल प्रेस रिलीज जो है वो आ सकती है, क्योंकि जिस तरह से Kannauj के इस घर से 19 करोड़ रुपए जो अभी तक जानकारी बताई जा रही है बरामद हुए हैं, उस पर ऑफिशियल स्टेटमेंट GST का एक आएगा।
एक बार फिर हम।